जनपर संबल के चंदोसी में अभी भाबक संब ने उत्तपे देश में माधनी सिक्षा राज्य मंत्री को ग्यापन चौप कर ओनलाइन क्लास पर रोक वर्दमार सत्र को जीयो तता फीस माधनी की मांग की गई कोविड-19 मां मारी काल में स्कूल 22 मार्च 2020 से बन चल रहे हैं और बच्चो के सिक्षा तबी से बाद ही चली आ रहे ही कि बच्चो को संकर्मर से बचाने है तूँ अभी भाबक बच्चो को घर्ज में रोके हुए हैं ऐसी माहसिक पीड़ा के दोर में किसी भी पैकार के और नाइस शिक्षा के मात्यम से बच्चो को जबदस्ती बात दे कर रहे हैं जिसे बच्चो के स्वास्ते वा मांसिफ स्वास्ते पर बुरा प्रभाव पढ़ रहा है इसी को देखते हुए जन्पर संबल के चंदोसी में अभी भाबक संग ने आज पर देश सरकार में माद अभी शिक्षर राज्यमंत्री गुलावो देवी ने अभी भाबक संग को आश्वाशन देती हुए कहा कि वे स्कूल प्रभंदकों को गुलाकर इस पर वार्ता करेंगी इस दुरान अभी भाबक संग के परतेनीगी भी मौजूद रहे हमारा कहना यह है कि निजी विद्याले प्रभंदन चात्रों पर चात्रों बढ़ा हुआ अनुचू दवाब बना रहे हैं इविन ध्रमगिया यह दिया रहे हैं कि दस्मी बार्मी के चात्र हैं जो बुनका बोट एक्जाम है वो कह रहे हैं उनका रेस्टेशन फॉर्म ही भ पैसे नहीं है और अनुचु दवाब बनाया जा रहा है निजी विद्याले हो दारा कि हमें आप फीज लाकर दीजिए कहीं से लाकर दीजिए वह अपने जेवर गिर पतनी के वह अपने कपड़े बेच्चा है वह अपने क्या करे हम हमारी बास रोज 8-10-12-15 लोग आते हम स तक प्रॉपर स्कूल नहीं खूलते प्रॉपर सिय मदलम जैसे बच्चे स्कूल जाते हैं बेस बसता लेते स्कूल शोड़ा नहीं पर भूए बच्यों अच्छा-न किया जाए और अगर जरूरत पढ़ें तो हमारे बच्चों को इस मामारी बचाने के लिए सत्र को जीरो सेशन गोशित किया जाए कोई आफ़ नियारी बच्चे एक साल नहीं पढ़ेंगे तो आगे फिर पढ़ लेंगे जान है तो जहान है हमारे मानी पढ़ान दीजी नहीं क अगर जारी रहती है तो इसका कोई चार्ड नहीं लिया जाए निजी में द्याल है पिछले बिगत कई सालों से बहुत पैसा कमा रहे हैं लाइकि आरा के स्कूल 1990 से लेके 2020 से तीस साल हो गई अर्वों खर्व रुप्या कमा लिया शेयरकर बदी भाबना होनी चाहिए आरा क जारी रहेगा किसमें चाहे हमें किसी भात तक जाना पड़े अबिवाबकों की समस्या का समधन किया जाएगा वैसे हमारी सरकार ने बहुत-बड़ा समधन किया है इस लोकडाउन के जो भीच में उन्होंने ये विवस्ता किये कि बच्चों के जीवन को सुरक्षित रखने के लिए घरों में पड़ाई की विवस्ता किये कि वो आउनलाइन पड़ाई करेंगे और फीच में उन्होंने बहुत-बड़ा संसुदन किया है कि जो अभीवाबक आर्थिक रूप से कमजोर हैं वो अपनी फीच के लिए किस्तों में जमा कर सकते हैं और किस्तों के साथ ज लेकिन प्रशन ये वक्ता है कि अगर सभी अभीवाबक अपनी मजबूरी को दिखाएंगे कि हम फीच नहीं दे सकते तो जो आउनलाइन पड़ाई चल लही है पूरा इस्टाफ हमारा काम कर रहा है कि बिना फीच के विवस्ता कैसे बनेगी विद्ध्यानों की तो उसके ल उसे बेतन मिलता है सरकार की तरफ से उन लोगों के लिए फीच देनी आवश्यक है तो इस परकार से सामजजस से बठा लगया है अब हमारे सारे लोग अभी जो आए हैं जिन्होंने मुझे ये ग्यापन दिया है उनकी मांग यह है कि जब तक विद्धा बच्चे विद्ध ड़्धा कि उनको बुलाओंगी और दोनों के बीच में मैं बार्ता करवा पाओंगी जो बीच का रास्ता निकलेगा जिससे विद्धालों की विवस्ता भी खराब ना हो और हमारे आभी वावकों को भी परिशानी ना हो ऐसा रास्ता निकालने का हम प्रियास करेदी